हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित आपको इम्पॉर्टेंट numerical कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये इसका पार्ट टू है, जिसमें आज हम लेंस से संबंधित इम्पॉर्टेंट numerical को देखेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले आपको पार्ट वन अपलोड कर दिए हैं, जिसमें आप सभी को दर्पण से संबंधित इम्पॉर्टेंट सवाल कराए हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल लिया गया है, जो आपके पेपर में फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंटेज आज आप सभी को तीन numerical कराएंगे। यही इन तीनों numerical में से एक numerical आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जब ये ऐसा सवाल आता है तो आपके बोर्ड के एग्जाम में कम से कम चार या पाँच नंबर का आएगा, ठीक है। तो इसीलिए इस वीडियो में आपको तीन क्वेश्चन कराएंगे, आप उन तीनों क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से देखें। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप हल कैसे करेंगे आपको एकदम अच्छे तरीक़ा से बता रहे हैं। देखिए, पहला सवाल आपका है कि 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर 10 सेंटीमीटर लंबी एक पेंसिल रखी है। लेंस द्वारा पेंसिल के बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं लंबाई ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स देखिए, इस सवाल को आप जब ध्यान देंगे तो पहले इसमें देखा कीजिए कि क्या पूछा है। इसमें फ्रेंड्स आपका है उत्तल लेंस, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, पहले यहाँ पे आप हल लिखिएगा। अब हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, पहले लेंस का नाम लिख लीजिएगा, कौन सा लेंस है। तो उत्तल लेंस है तो उत्तल लेंस का नाम लिख लीजिए, उत्तल लेंस, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है। अब देखिए यहाँ पे दिया है पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी, यानी कि यहाँ पे लिखिएगा फोकस दूरी, क्या लिखेंगे, फोकस दूरी। फोकस दूरी को एफ से दिखाते हैं। अब एफ बराबर कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर, क्या है आपका, पंद्रह सेंटीमीटर। अब फ्रेंड्स देखिए, आप याद रखिएगा, जब उत्तल लेंस होता है, वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, तो उस समय आपका एफ का मान प्लस में होता है और भी का मान प्लस में होता है, यू का मान माइनस में होता है, और इसके साथ आवर्धन को यम से दिखाते हैं, यम का मान आपका ऋणात्मक होता है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए फोकस दूरी है तो आपका धनात्मक में होगा तो प्लस लगा लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आगे जब पढ़ेंगे तो 20 सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी कि आप दर्पण से, मतलब लेंस से उसकी दूरी कितना है वस्तु की, 20 सेंटीमीटर, यानी कि वस्तु लेंस से, देखिए यहाँ पे लिखेंगे लेंस से, लेंस से वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी, इसे किससे दिखाते हैं फ्रेंड्स, आप सभी को पढ़ा चुके हैं, तो इसे यू से दिखाते हैं, ठीक है। और यू किसमें होगा, माइनस में। तो देखिए बीस है तो यहाँ पे बीस सेंटीमीटर हो जाएगा, माइनस में लेंगे।
फ्रेंड्स देखिए आप आगे बढ़े, दस सेंटीमीटर लंबी यानी वस्तु की लंबाई दिया है ना, तो देखिए वस्तु की लंबाई, वस्तु की लंबाई, वस्तु की लंबाई को फ्रेंड्स आप यस से दिखाते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना करने के बाद अब देखिए अब सवाल को हल कीजिए। यहाँ पे देखिए लेंस द्वारा पेंसिल से बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं लंबाई ज्ञात कीजिए। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि प्रतिबिंब की लंबाई, मतलब प्रतिबिंब की लंबाई भी ज्ञात करना है और लेंस से प्रतिबिंब की दूरी भी ज्ञात करना है। तो देखिए लेंस से प्रतिबिंब की दूरी को किससे दिखाते हैं, लिख लीजिए, लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब, ठीक है, प्रतिबिंब की दूरी, इसको भी से दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए भी इक्वल टू क्या होगा, क्वेश्चन मार्क। अब फ्रेंड्स इतना लिखने के बाद कि आपके सवाल में ये चीज़ दिया था, अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे। अब फ्रेंड्स देखिए लेंस चाहे उत्तल लेंस हो चाहे अवतल लेंस, इसके लिए फार्मूला क्या होता है, वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U, ये होता है। देखिए फ्रेंड्स जब दर्पण पढ़ा रहे थे तो यही फार्मूला था, बस उसमें क्या था कि यहाँ पे दर्पण में प्लस था, लेंस में आपका माइनस होता है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। चलिए अब इस सवाल को लगाते हैं। देखिए अब यहाँ मान रखते हैं फ्रेंड्स, देखिए वन अपान एफ का मान कितना दिया, प्लस पंद्रह, तो यहाँ पंद्रह रखिए, बराबर वन अपान भी का मान ज्ञात करना minus one upon U, U का मान कितना दिया माइनस बीस, तो यहाँ पे लिखिए वन अपान माइनस बीस, ठीक है। अब ध्यान से समझिए फ्रेंड्स, आपको ये बहुत सिंपल लगेगा सवाल यदि एक बार ध्यान से देख लेते हैं तो। देखिए वन अपान पंद्रह वन अपान भी, देखिए फ्रेंड्स जब ये माइनस को ऊपर लाएंगे तो ये माइनस इसको क्या कर देगा, प्लस कर देगा, तो वन अपान बीस हो जाएगा। अब अंक को इसको इस साइड पक्षांतर कीजिए, देखिए वन अपान पंद्रह होगा, जब इसको इस साइड लाएंगे तो माइनस कितना हो जाएगा आपका, वो एक बटा के बीस हो जाएगा और बराबर कितना होगा, एक बटा के भी हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हल कर लेते हैं, देखिए कैसे हल करेंगे। पंद्रह और बीस का एलसीएम निकालेंगे तो कितना होगा, साठ होगा। इस पंद्रह का साठ में भाग दीजिए, ठीक है, चार बार में जाएगा, चार के एक में गुणा करेंगे चार, माइनस बीस का देंगे तीन बार में, तीन का एक में करेंगे तीन हो जाएगा, वन अपान भी। अब चार में से तीन घटा लीजिए तो कितना होगा फ्रेंड्स, एक बटा के साठ हो जाएगा और बराबर एक बटा के भी हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे तिर्यक भी का एक में करेंगे भी हो जाएगा, मतलब इसका तिर्यक गुणा इसमें करते हैं, इसका तिर्यक गुणा इसमें, तो साठ का एक में करेंगे तो कितना हो जाएगा साठ, ये हो गया सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका लेंस से प्रतिबिंब की दूरी कितना आया, लेंस से वस्तु की दूरी कितना आया फ्रेंड, लेंस से प्रतिबिंब की दूरी साठ सेंटीमीटर आ गया। लेकिन फ्रेंड्स आपको सवाल में पूछ रहा था कि प्रतिबिंब की लंबाई भी पूछ रहा है, तो आपको आवर्धन का फार्मूला पता होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स आपका आवर्धन का फार्मू-, फार्मूला होता है लेंस के लिए आवर्धन, यहाँ आवर्धन होगा। आवर्धन का फार्मूला होता है एच डैश अपान एच बराबर भी अपान यू, ठीक है, यह फार्मूला होता है। एच डैश का मतलब क्या है फ्रेंड्स कि प्रतिबिंब की लंबाई है, और एच का मतलब होता है वस्तु की लंबाई, भी होता है लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, यू होता है लेंस से वस्तु की दूरी। समझ में आ गया होगा। यहाँ एच डैश क्या करना है, यानी वस्तु की प्रतिबिंब की लंबाई ज्ञात करना है, यानी एच डैश रहने दीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, एच का मान आपको बताए थे कि वस्तु की लंबाई है, वस्तु की लंबाई कितना दिया है फ्रेंड्स, तो आपके सवाल में वस्तु की लंबाई कितना दिया है दस, भी का मान कितना आया है साठ, यू का मान कितना है, देखिए फ्रेंड्स you का मान आप पहले देख लीजिए कहाँ पे है, यहाँ पे देखिए यू का मान देखिए फ्रेंड्स कहाँ पे, यू का मान माइनस दस है, यहाँ वस्तु की लंबाई आपका दस सेंटीमीटर दिया था, ठीक है फ्रेंड्स दस सेंटीमीटर। यहाँ आप यू का मान कितना माइनस बीस है, तो यहाँ पर कितना रखेंगे फ्रेंड्स, आप माइनस बीस रख लीजिए। इसीलिए पहले आपको सवाल को दिखाएंगे जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। यहाँ पर रखिएगा माइनस बीस, ठीक है। देखिए ये कर बीस के बीस, बीस त्याई साठ। अब तिरिया गुणा करेंगे, यहाँ पे एच डैश बराबर क्या हो जाएगा, दस का करेंगे तो कितना होगा तीस होगा, ये माइनस है तो माइनस है, तो एच डैश का मान कितना आया फ्रेंड्स माइनस तीस। तो इसका मतलब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा आपका, यहाँ पे लिखिए, देखिए आंसर लिख लीजिए। चलिए यहाँ पे पहले एच डैश का मान देख लीजिए, यहाँ पे आया है। अब यहाँ पे आपका आ गया वस्तु की प्रतिबिंब की लंबाई प्रति, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं, नीचे आपका जगह स्पेस कम है, प्रतिबिंब की लंबाई कितना आया, देखिए फ्रेंड्स कितना आ गया आपका तीस आया, कितना तीस सेंटीमीटर। और फ्रेंड्स एक चीज ध्यान दीजिएगा, ये माइनस दिखाता है कि आपका प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, ये माइनस आपको दिखाता है कि प्रतिबिंब आपका उल्टा बन रहा है, ठीक है। अब देखिए सवाल को देखते हैं एक बार कि सवाल में और क्या पूछ रहा था। चलिए देख लीजिए फ्रेंड्स पूरे सवाल को आप देखिए, फिर इसके बाद आंसर इसका लिखते हैं। देखिए आपके यहाँ पे लेंस द्वारा पेंसिल से बने प्रतिबिंब की लंबाई तो ज्ञात कर लिए, लेकिन इसकी स्थिति ज्ञात करना है कि प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसकी स्थिति को लिखना है तो कैसे आप लिखेंगे, चलिए लिख के बताते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स लेंस की स्थिति को देखते हैं कि कैसे बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखते हैं लेंस की स्थिति। देखिए भी का मान आपका कितना है माइनस तीस, माइनस ये दिखाता है कि उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स आपकी जो प्रतिबिंब बनेगा ना, तो देखिए प्रतिबिंब, प्रतिबिंब स्थिति लिख रहे हैं, प्रतिबिंब लेंस की दूसरी ओर बनता है। क्या बनता है, उत्तल लेंस का आप चित्र बार बार पढ़ाए थे फ्रेंड्स, इस तरह उत्तल लेंस का चित्र बनाए थे ना, इस तरह करके ऐसे। और प्रतिबिंब हमेशा देखिए यहाँ पे वस्तु रखते थे तो इधर प्रतिबिंब बनता था ना, तो ये लेंस की देखिए वस्तु किधर रखा गया है तो आपकी दूसरे साइड बन रहा है ना, तो वही है प्रतिबिंब लेंस के दूसरी ओर, दूसरी ओर लेंस से लेंस से यहाँ पे भी का मान कितना है फ्रेंड्स आपका साठ है, ठीक है, यहाँ प्लस साठ है। और एच डैश का मान आया था ना, एच डैश का मान कितना आया था आपका माइनस तीस आया था, ठीक है, माइनस तीस आया था, ये आया था, ठीक है। इसी के हिसाब से लिखना है। देखिए प्रतिबिंब लेंस की दूसरी ओर लेंस से, ठीक है, कितना दूरी पे साठ सेंटीमीटर दूर वास्तविक बनता है, उत्तल लेंस के द्वारा वास्तविक प्रतिबिंब बनता है फ्रेंड्स ने, वास्तविक। और फिर देखिए माइनस ये दिखाता है कैसा प्रतिबिंब है, आपको उल्टा है तो उल्टा लिखेंगे। और कितना लंबा बन रहा है तो तीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर लंबा बनेगा, क्या बनेगा, लंबा बनेगा। तो इस तरह फ्रेंड्स इसकी स्थिति लिखा जाता है, बनेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से प्रतिबिंब लेंस की दूसरी ओर लेंस से कितना दूरी पर बन रहा था, सात सेंटीमीटर की दूरी पर। और कैसा उत्तल लेंस के द्वारा आपको पढ़ाए थे फ्रेंड्स, उत्तल लेंस के द्वारा कैसा बनता है, वास्तविक बनता है। और माइनस चिन्ह ये दिखाता है कि उल्टा बनता है। और प्रतिबिंब की लंबाई कितना है, तीस सेंटीमीटर। तो ये पूरा लिखना पड़ता है इस प्रकार से, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल फ्रेंड्स आपका है कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, लेंस से तीस सेंटीमीटर दूर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन क्षमता की भी गणना कीजिए, यानी कि आवर्धन भी ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स इसको पहले लिखिएगा हल, और लिखने के बाद अब फ्रेंड्स देखिएगा कौन सा लेंस उसको सबसे पहले लिखा कीजिए, कौन सा लेंस है, अवतल लेंस। यहाँ पर लिखिएगा अवतल लेंस, क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, अवतल लेंस। अवतल लेंस लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए अब क्या लिखेंगे, फोकस दूरी। देखिए फोकस दूरी को आपको बताएं फ्रेंड्स किससे दिखाते हैं, एफ से। ये कितना है आपका पंद्रह सेंटीमीटर, कितना है फ्रेंड्स पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो अवतल लेंस होता है, अवतल लेंस में एफ का मान माइनस में होता है, ठीक है। फिर इसके बाद आपका भी का मान भी किस में होता है, माइनस में, और यू का मान किस में होता है, माइनस में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। और आवर्धन जो होता है इसमें अवतल लेंस के लिए प्लस में होता है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, एफ का मान माइनस, बी का भी मान माइनस, यू का मान माइनस, और आवर्धन को यम से दिखाते हैं, यम का मान प्लस में होता है। इस चीज़ को पहले ध्यान दीजिए, इसलिए पहले आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यम का मान किसमें है, माइनस में, तो इसमें माइनस में लेना पड़ेगा, ठीक है। लेंस से 30 सेंटीमीटर दूर रखी वस्तु, यानी कि आपका यहाँ पे देखिए वस्तु कितने दूरी पर रखा जा रहा है, लेंस 30 सेंटीमीटर। जब वस्तु को रखा जाता है तो इसको यू से दिखाते हैं, यू बराबर कितना है 30, तो 30 सेंटीमीटर। और देखिए अवतल लेंस जब रहता है तो यू का मान किसमें होता है, माइनस में, तो माइनस ले लीजिए। अब वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, यानी प्रतिबिंब को यानी कि भी का मान आपको निकालना है, ठीक है। अब वही अवतल लेंस के लिए फार्मूला चाहे अवतल लेंस हो चाहे उत्तल लेंस हो, दोनों के लिए एक ही फार्मूला है। चलिए उस फार्मूले को लगाते हैं और सवाल को हल करते हैं। इतना चीज़ लिखने के बाद अब देखिए यहाँ पे फार्मूला लिखिए, क्या फार्मूला आपका है, one upon F equal to one upon V minus one upon U. इसमें फ्रेंड्स लिखते समय ध्यान दीजिएगा भी पहले रहता है ना, ये मत कीजिएगा यू को पहले कर दीजिएगा, सवाल गलती हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि भी आपका क्या होता है, पहले रहता है इसमें। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मान रखते हैं वन अपान एफ का मान कितना है, माइनस पंद्रह, वन अपान भी ज्ञात करना है माइनस वन अपान यू का मान माइनस तीस, ठीक है, इतना हो गया। अब वन अपान माइनस पंद्रह वन अपान भी, ये माइनस क्या कर देगा, प्लस कर देगा, तो वन अपान तीस हो जाएगा। अब फ्रेंड्स क्या कीजिए कि इसको पक्षांतर कर लीजिए, ठीक है। ये देखिए ये माइनस है तो माइनस ऊपर चला जाएगा, माइनस एक बटा के पंद्रह होगा, इसको पक्षांतर कर प्लस इधर आके माइनस एक बटा के तीस हो जाएगा और बराबर वन अपान भी हो जाएगा। पंद्रह तीस का एलसीएम निकालेंगे तो कितना होगा, तीस होगा। पंद्रह का भाग, इसका भाग देंगे तीस में तो दो बार में दो का एक गुणा करेंगे तो दो, माइनस तीस का भाग तीस में देंगे एक, तो ये एक हो जाएगा, वन अपन भी हो जाएगा, ठीक है। देखिए माइनस माइनस रहता है, जोड़ते हैं चिन्ह माइनस का रखते हैं, माइनस तीन बटा के तीस हो जाएगा और बराबर एक बटा के भी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको क्या करेंगे आप, इसको हल कीजिए। देखिए देखिए तीन के तीन कितने बार में, दस बार में कटेगा, तो यहाँ से आप भी का करेंगे तो देखिए तीन गुणा करेंगे तो माइनस भी होगा और दस का एक में करेंगे तो दस हो जाएगा, मतलब इसका इधर गुणा करना रहता है, इसका इधर करना रहता है, इस माइनस को इधर कर दीजिए, भी बरा क्या माइनस दस सेंटीमीटर, क्या आएगा भी का मान माइनस दस सेंटीमीटर। देखिए माइनस दस सेंटीमीटर आने का मतलब हुआ कि लेंस से आपका प्रतिबिंब कितने दूरी पर बन रहा है, दस सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा है, ठीक है। और माइनस चिन्ह यह दिखाता है कि जिधर वस्तु रखा गया है उसी साइड उसका प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपको इसका आवर्धन भी ज्ञात करना था, तो फ्रेंड्स देखिए चाहे अवतल लेंस हो चाहे उत्तल लेंस हो, आवर्धन का फार्मूला यही होता है। आवर्धन, आवर्धन बराबर होता है एच डैश अपान एच बराबर भी अपान यू. देखिए फ्रेंड्स आपको सवाल में कहीं पे भी देखिए आपको दिखा देते हैं तब आपको ये फार्मूला समझ में आएगा कैसे लगाना है, इसका यूज कैसे करना है। देखिए फार्मूला में कहीं पे भी जब सवाल पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको वस्तु की लंबाई या प्रतिबिंब की लंबाई नहीं दिया है, तो इसलिए इस फार्मूला में क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे पहले देख लीजिए, आप पूरा कंसेप्ट को समझिए फ्रेंड्स, तभी आप सवाल अच्छे से लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको एच डैश और एच लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए कि इसकी लंबाई दिया ही नहीं है। यहाँ पे आप आवर्धन को यम से देखा तो यम बराबर क्या होगा, तो भी का देखिए मान फ्रेंड्स कितना था, तो भी का मान माइनस में था, तो माइनस कितना आया, देखिए भी का मान माइनस दस है तो माइनस दस लीजिए। यू का मान फ्रेंड्स कितना था, तो आप यू देखें तो माइनस तीस है तो माइनस तीस ले लीजिए। देखिए माइनस से माइनस कट गया, माइनस माइनस कट जाएगा, तो कितना आ गया आपका, एक बटा के तीन आ गया। देखिए आपका आवर्धन किसमें आ रहा है, प्लस में आ रहा है ना, तो यम बराबर कितना होगा, एक बटा के तीन होगा, ये आवर्धन हो जाएगा। तो देखिए इसका आंसर कितना हो जाएगा, तो ये दो आंसर हो जाएगा। तो इसका देखिए अवतल लेंस की आवर्धन कितना होगा, यम बराबर एक बटा के तीन, और लेंस से वस्तु कितनी दूरी पर बनेगा, तो दस सेंटीमीटर पर बनेगा। और माइनस चिन्ह ये दिखाता है कि जिधर वस्तु रखा गया है उसी साइड उसका प्रतिबिंब बनता है। समझ में आ गया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल आपका है कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, किसी वस्तु के दो गुने, देखिए किसी वस्तु के दो गुने आकार के वास्तविक प्रतिबिंब को प्राप्त करने के लिए उसे लेंस से कितनी दूरी पर रखना होगा। तो फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पे आपको तीन सवाल तो लिए, लेकिन ये तीन सवाल यदि आप हल कर लेते हैं तो आपको लेंस से संबंधित किसी प्रकार का प्रश्न पूछता है तो आप आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें आपके अलग-अलग प्रकार के प्रश्न लिए गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले लिखिएगा हल, ठीक है, वही तरीका रहेगा आपका। हल लिखने के बाद देखिए कौन सा लेंस है, तो आपका उत्तल लेंस है, तो यहाँ पे लिखिएगा उत्तल लेंस, ठीक है। अब फ्रेंड्स उत्तल लेंस में देखिए अभी आपको बताएं एफ का मान किस में होता है, प्लस में, यू का मान किसमें आता है, माइनस में, भी का मान किसमें आता है, प्लस में, और आपका आवर्धन जिस किसमें रहता है, माइनस में। ये चार चीज़ आप याद रखिएगा कि लेंस में क्या होता है। अब फ्रेंड्स चलिए लिखते हैं, इसकी फोकस दूरी कितना दिया था, फोकस दूरी को एफ से दिखाते हैं, कितना दिया है 20 सेंटीमीटर, तो क्या हो जाएगा प्लस 20 सेंटीमीटर होगा। इसकी फोकस दूरी प्लस में होता है तो कितना लेंगे, इतना। अब देखिए किसी वस्तु के दो गुने आकार का, देखिए फ्रेंड्स आपको जब दर्पण भी पढ़ा रहे थे तो उसमें भी बताए थे कि जब दो गुना, चार गुना, छः गुना, दस गुना कहता है तो आवर्धन होता है। तो यहाँ पे आवर्धन कितना होगा, तो आवर्धन को दिखाते हैं यम से, लिख लेते हैं। देखिए आवर्धन को किससे दिखाते हैं, यम से, और कितना है दो गुना, तो ये माइनस दो ले लेंगे, कितना लेंगे माइनस दो ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना लिखने के बाद देखिए पूछ क्या रहा है कि वास्तविक प्रतिबिंब को प्राप्त करने के लिए उसे लेंस से कितनी दूरी पर रखना होगा। लेंस से कितना दूरी, यानी कि आपसे पूछ रहा है भी का मान क्या होगा, ठीक है। पहले देखिए इस सवाल को देख लीजिए, यम का मान इतना हो जाएगा, यहाँ पे भी का मान पूछ रहा है तो भी का मान क्वेश्चन मार्क हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स इस सवाल को हल करते हैं, देखिए कैसे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स आवर्धन का फार्मूला लिखिए, अभी बताएं आवर्धन। देखिए फ्रेंड्स जब इस सवाल में भी देखेंगे तो आपको कहीं पे भी वस्तु की लंबाई या प्रतिबिंब की लंबाई नहीं दिया है, तो इसलिए आप एच डैश अपान, यानी ये वाला फार्मूला का यूज नहीं, एच डैश अपान एच बराबर भी अपान यू, यानी इसका प्रयोग यहाँ पे आपको नहीं करना। जब आपकी वस्तु की लंबाई या प्रतिबिंब की लंबाई देगा तभी एच डैश अपान एच का प्रयोग कीजिएगा। आवर्धन को देखिए, आवर्धन कितना है माइनस दो है तो माइनस दो लेंगे, या भी का मान तो पता नहीं है तो भी इसी तरह रहने देंगे, यू का मान भी नहीं पता तो यू। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स तिर्यक गुणा कर लीजिए, तो यू का इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस टू यू बराबर कितना हो जाएगा भी हो जाएगा, यानी ये आपका संबंध मिल रहा है।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपको प्रतिबिंब की दूरी पूछ रहा है तो आपके लिए क्या, अब इस सवाल को कैसे लगाएंगे, तो फार्मूला वही आपका है। देखिए फार्मूला लगाते हैं कि वन अपान एफ बराबर फार्मूला है one upon V minus one upon U. अब इसमें इसका मान रख लीजिए। देखिए वन अपान एफ का मान कितना है, बीस है ना, तो यहाँ पे बीस रखिए बराबर वन अपान, अब देखिए फ्रेंड we जहाँ पे वी की जगह पर माइनस टू यू रखेंगे तो कितना रखेंगे, minus two U minus one upon U रख लीजिए। अब इस सवाल को देखिए हल करते हैं, चलिए देखते हैं कैसे हल करते हैं इस सवाल को। देखिए एक बटा के बीस कीजिए, ये माइनस है तो माइनस ऊपर जाएगा तो माइनस एक बटा के टू यू हो जाएगा और माइनस एक बटा के यू हो जाएगा। एक बटा के बीस बराबर क्या होगा आपका, देखिए टू you और यू का निकालेंगे तो कितना हो जाएगा LCM, to you you होगा। देखिए टू you का जब इसमें भाग देंगे, ठीक है, टू you से टू you cut जाएगा तो एक बचेगा तो ये माइनस एक हो जाएगा, माइनस you का देंगे तो यू से यू कटेगा तो दो होगा, दो का एक में करेंगे दो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये माइनस माइनस से जोड़ के रखेंगे, माइनस तीन बटा के कितना हो जाएगा टू you, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आया एक बटा के बीस बराबर माइनस तीन बटा के टू you, ठीक है। जब इस प्रकार से मिलता है तो क्या करते हैं आप फ्रेंड्स कि तिरिया गुणा इसका इधर करते हैं, इसका इधर कर लेते हैं, गुणा कर लीजिए, तो टू you का इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा टू you, और जब बीस का तीन है बीस दिया साठ, ये माइनस है तो माइनस हो जाएगा, तो यू बराबर कितना हो जाएगा माइनस साठ बटा के दो का पक्षांतर का दो आएगा, देखिए दो से काटेंगे तो कितना तीस बार में, तो यू का मान कितना हो जाएगा माइनस तीस। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सवाल में देखा, चलिए सवाल दिखाते हैं, फिर उसके बाद आपको और अच्छे प्रकार से समझ में आएगा। सवाल में पूछ क्या रहा है, जब तक ये नहीं पता रहेगा तब तक आप सवाल को अच्छे से लगा नहीं सकते हैं। देखिए पूछ रहा है कि वास्तविक प्रतिबिंब को प्राप्त करने के लिए उसे लेंस से कितनी दूरी पर रखना होगा, यानी कि आपको लेंस से कितना दूरी पर रखना है, अर्थात यहाँ पे आपको क्या ज्ञात करना है, यू का मान ही ज्ञात करना था, जो यहाँ पे आपको यू का मान पता चल गया, तो यू का मान कितना आया माइनस तीस। और देखिए माइनस तीस आने का मतलब होता है कि जब आपका उत्तल लेंस है तो उत्तल लेंस ये बनता है, उत्तल लेंस में आपको जब वस्तु इधर रखा जाता है तभी यू का मान माइनस में आता है, तो वस्तु का हमेशा आप क्या करते हैं लेफ्ट हैंड साइड में ही रखते हैं। देखिए फ्रेंड्स इतना होने के बाद अब इसको लिखेंगे कैसे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको लिखना है तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कि वस्तु, वस्तु को लेंस से या लेंस के लिखिएगा, क्या लिखेंगे, वस्तु को लेंस के सामने तीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर दूरी पर रखेंगे। ठीक है, कितने दूरी पर रखेंगे? 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको तीन सवाल कराए हैं, जो तीनों सवाल आपके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, आपको ये पार्ट टू था, अभी आपको अपवर्तन से संबंधित क्या है सवाल बचा है, तो आपको अपवर्तन हुआ और इसके अलावा आपको लेंस की क्षमता जो पूछता है हर साल बोर्ड के एग्जाम पूछता है, वो पार्ट थ्री आएगा, कुछ समय के बाद अपलोड कर देंगे, पार्ट थ्री में वो सब कवर कर देंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक आप पार्ट वन नहीं देखे तो उसको जाके आप जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पार्ट वन देखने के बाद पार्ट टू देख लीजिए, पार्ट थ्री। यदि आप ये तीनों वीडियो देख लेते हैं तो आपके बोर्ड के एग्जाम में इससे संबंधित जो पाँच या छः नंबर का, छः या पाँच नंबर का जो सवाल आने वाला है, आप उसमें किसी प्रकार की गलती नहीं करेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।